आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। नवरातन आने वाली है, माता आदि शक्ति का दिन आने वाला है, माता रानी प्रत्यक्ष रूप में इस पृथ्वी में पूरी तरीके से विराजमान होने वाली है। तो सभी भक्तों का जो ये प्रश्न कई बार सुनने में आता है कि अखंड ज्योत में जो तेल डाली जाती है वो आखिर किस चीज की होनी चाहिए। बहुत सारे लोगों का प्रश्न आता है कि सरसों का तेल हो कि तिल का तेल हो कि घी हो, यानी शुद्ध देसी गाय का घी हो। तो मैं आज जो आपको जानकारी बताऊंगा वो जानकारी अगर किसी और की वीडियो में आपको मिल गई तो ये समझ लीजिएगा कि आज के बाद भक्ति का वीडियो बनाना मैं पूरी तरीके से छोड़ दूंगा, इस बात की मैं गारंटी लेता हूं। तो जो जानकारी मैं आप सभी को बताने वाला हूं अखंड ज्योत में पड़ने वाले तेल के विषय में, उसे आप भली भांति सुनने का प्रयास करिएगा और वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करिएगा, क्योंकि एक एक बात जो है बहुत ही जरूरी बात है। तो सबसे पहले मैं चलता हूं तिल के तेल की तरफ। देखा जाए तो तिल के तेल को सबसे उच्चतम स्थान दी जाती है शास्त्रों में दीपक में डालने के लिए, क्योंकि तिल का तेल मीठा तेल माना जाता है। लेकिन आपको तिल से जुड़ी कुछ खतरनाक बातें मैं आप सभी को बता दूं कि जो मार्केट में जो तिल का तेल आप सभी को मिल रहा है, क्या वो तिल का तेल क्या वो शुद्ध है, वो पवित्र है, क्या वो 100% तिल का तेल होता है? आपके मन में ये शंका है कि नहीं वो ब्रांड है, वो ये है, वो है, गलत नहीं होगा, कंपनी गलत तेल नहीं देगी, तो ये आप सभी की भूल है, ठीक है। तिल का तेल जो है अगर आप मार्केट में खरीदने जाएं तो आपको एक बड़े महानगर में शायद एक या दो किराना की दुकान होगी जो तिल का तेल रखते होंगे, वो भी शुद्ध। और उसका मालूम है कीमत कितना है? उसका कीमत है लगभग 400 रुपए लीटर, ठीक है। मैं आप सभी को बता दे रहा हूं, मैं गोरखपुर गया था तिल का तेल पता करने, पूरा गोरखपुर भ्रमण कर लेने पर बेतिया हाता में मुझे एक किराना का दुकान मिला। मैं कहा कि शुद्ध तिल का तेल है, तो उसने कहा है, लेकिन एक ही पीस बचा हुआ। हम कहे और सारे पीस क्या हुआ? कह रहे सब जो है ऑर्डर पे आया था और सब व्यक्ति ने अपना अपना सामान खरीद लिया, अब एक ही बचा, आपको लेना हो तो लीजिए वरना नहीं लीजिए। मैं सोचा कि एक लीटर में तिल का तेल डालूं, उसके बाद क्या डालूंगा, उसके बाद नकली तिल का तेल डालूंगा। तो मैंने क्या किया, जहां पे सरसों का तेल की पेराई की जाती है, यानी सरसों का तेल निकाला जाता है जिस मशीन में, जिस मशीन से, वहां मैं चला गया और वहां जाके मैं शुद्ध सरसों का तेल, जो आंख के सामने जो सरसों की पेराई की जाती है, आपके सम्मुख जो तेल जो गिरता है, वो तेल मैं लेके आ गया। वो सरसों का तेल मैं 3 लीटर लेकर अपने घर चला आया। तो मैं आपको बता दूं तिल के तेल के बारे में कि अगर आपके मन में अभी भी तिल का तेल लाने की बात मन में चल रही है तो सावधान होने वाली बात है, क्योंकि तिल का तेल मार्केट में शुद्ध मिल नहीं रहा है। अगर आपके मन में फिर भी व्याकुलता है कि नहीं इस बार भी मैं तिल का तेल का ही दीपक जलाऊंगा, तो शुद्ध तिल का तेल मिलेगा कहाँ? तो उसके लिए मैं आपको एक उपाय भी बता दे रहा हूं। आप एक काम करिए, 10 किलो 20 किलो जो है आप तिल खरीद लीजिए मार्केट से। जो खड़ा तिल होता है सफेद वाला, आप उस तिल को खरीद लीजिए। फिर जहां सरसों के तेल की पेराई होती है वहां जाइए, कहिए कि ये जो 10 किलो चाहे 15 किलो तिल का तेल है, इस पे आप पेर के हमको शुद्ध तिल का तेल दे। तो देखिए कितना बजट आपका लग रहा है। आपको देसी घी से भी कीमती वो तिल पड़ने वाला है। ये बात तो आप भली भांति जान लीजिएगा। एक व्यक्ति ने यही किया था, वो व्यक्ति जो है 10 किलो खड़ा तिल लेके आया और पेरवाया और जो है उसे उसकी कीमत का पता चल गया। तो इसके विषय में मेरी क्या राय है, तो उस राय को बताने से पहले मैं आप सभी को ये बता दूं, अगर आपके शहर में शुद्ध तिल का तेल मिल रहा हो, आपको पूर्ण भरोसा हो उस ब्रांड में, उस कंपनी में, चाहे आप पूरी तरीके से विश्वास किए हो कि ये पवित्र है, तो आप उसका उपयोग करें, इसमें मनाही नहीं है। लेकिन जो 99% मार्केट में डुप्लीकेटी हो रही है तिल के तेल के नाम पे, तो इससे आप बच के रहें। तो उसके लिए मैं वही उपाय बताऊंगा जो मेरे लिए भी सर्वोत्तम है, जो मैं भी करता हूं। मैं जो है शुद्ध सरसों का तेल लेके आता हूं और अखंड ज्योत में जलाता हूं, क्योंकि सरसों का तेल का दीपक अगर घर में जलाने से घर की दरिद्रता दूर हो जाती है। और रही बात कि घी के विषय में कोई जानकारी बताई जाए, तो घी के विषय में ये जानकारी है कि पूजा पाठ चाहे अन्य भी देवी देवता से संबंधित कोई भी पूजन हो रहा हो, तो उसमें सर्वोत्तम तो घी का दीपक ही आता है, उसमें कोई भी दो राय नहीं है। सबसे शुद्ध सबसे पवित्र जो है गाय का घी का ही दीपक होता है। लेकिन सब लोग की सामर्थ्यता नहीं होती है, सब लोग सक्षम नहीं होते हैं कि घी का दीपक जला सके, प्रज्वलित कर सके, क्योंकि एक दिन की बात नहीं ना है कि 24 घंटा जलाना है, चलिए मार्केट से 100 रुपए 200 रुपए का जो घी ला लिए आपका काम चल गया, ऐसी बात तो है नहीं। आपको, आपको ये मान के चलिए कि आपको 9 दिनों तक पूरी तरीके से जितना भी घी लगे आपको उसमें डालना है, यानी दीपक यानी अखंड ज्योत में आपको डालना है, ताकि वो हमेशा 9 दिनों तक अखंड जलती रहे। तो अगर आप सक्षम हैं तो आप बिल्कुल भली भांति जो है आप घी का दीपक जलाइए, सबसे सर्वोत्तम है। ना ही आप तब तिल का तेल जलाएं, ना ही आप सरसों का तेल जलाएं, सबसे सर्वोत्तम है आप घी का ही दीपक जलाएं। घी से जुड़ी कुछ जानकारी है जो मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आप घी का दीपक अगर आप जला रहे हैं तो आप कोशिश ये करिएगा कि मिट्टी का ना हो, ठीक है, मिट्टी का दीपक ना हो, वो पीतल का दीपक हो। देखा जाए तो पीतल का दीपक ही अखंड ज्योत के लिए सबसे सही माना जाता है और सही होता है। जिस किसी ने भी पीतल के दीपक में अखंड ज्योत जलाई है उनका जो है अनुभव उनके पास ही है और वो हमेशा से ही पीतल के दीपक का ही प्रयोग करते हैं, क्योंकि मिट्टी का दीपक जो है ये 24 घंटा के लिए तो जलता नहीं है, 9 दिनों के लिए जलता है। तो कई बार होती है कि उस दीपक में दरार आ जाती है, कई बार होता है तेल 9 दिनों तक रहते रहते वो नीचे रिसाव करने लगता है, यानी पूरी तरीके से भीज जाने पर तेल से नीचे की तरफ रिसाव होने लगता है और पूरी तरीके से तेल फैल जाता है।
कभी-कभी ऐसा भी देखा गया है कि अखंड ज्योत जो है जलते जलते पूरी तरीके से दीपक में आग भी लग जाती है। तो इसी के लिए पीतल का दीपक सर्वोत्तम है। तो पीतल का दीपक का मतलब ये नहीं कि आप छोटा सा दीपक ले लिए हैं किसी का, यानी अखंड ज्योत जलानी है तो आपको इतना बड़ा कम से कम पीतल का दीपक लेना चाहिए। यानी मार्केट में बर्तन स्टोर से आपको ये कह के लेना है कि हमें अखंड ज्योत जलाना है, उसके लिए दीपक दी जाए, तो आपको वो बड़ी आकार में वो दीपक आपको उपलब्ध अवश्य कराएंगे। तो उसमें क्या फायदा है कि उसमें दीपक की लौ ना पूरब ना पश्चिम ना उत्तर ना दक्षिण, वो जो है सम्मुख एकदम बीच में एकदम स्थिर जलती रहती है, जो सबसे पवित्र है, किसी भी दिशा की ओर नहीं, वो एक ही परमात्मा के ऊपर, यानी परमात्मा ऊपर विराजमान है। दिया की लौ जो है एकदम सीधी जलती है, उसमें कोई भी दो राय नहीं है। और साथ ही उसमें जो पीतल की लगी हुक होती है जिसमें से उसमें बाती निकलती है, यानी जो दीपक की बाती होती है वो कितना भी हीट हो जाए तो उसके नीचे आग नहीं पकड़ती है। यानी जो पीतल के चारों ओर से जो रस्सी निकलती है यानी दीपक की बाती, तो उसके नीचे आग कभी भी नहीं लग सकती है। तो पीतल का दीपक ही सबसे उत्तम है मेरे नजर में। बाकी आपको अगर मिट्टी का ही अखंड ज्योत जलाना है तो मेरे तरफ से मनाही नहीं है, आप बिल्कुल भली भांति जला सकते हैं। और विशेष जानकारी मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप पीतल का अखंड ज्योत जलाने का प्लान अगर कर लिए हैं मेरे कहने के अनुसार, तो आप अपने नजदीकी कोई भी पूजा पाठ वाले किराना स्टोर चाहे धर्म संस्था केंद्र में आप जो है दस रुपए का अखंड ज्योत की बाती आती है, ठीक है, वो बाती नहीं जो लंबी सी रुई की तरह होती है, वो बाती नहीं चाहिए। कौन सी बाती चाहिए आपको? आपको चाहिए वो जो है मशीन से प्रेशराइज की हुई बाती रहती है, यानी पूरी तरीके से जो है इतना सारा रुई को लेके वो एक ही बाती में तब्दील किया रहता है, उसी को अखंड ज्योत कहा जाता है। वो मार्केट में दस रुपए की एक बाती मिलेगी और उस बाती से आप केवल नौ दिन तक ही नहीं, दो नवरातन कर लेंगे फिर भी वो बाती खत्म नहीं होगी, इतनी उसमें शक्ति होती है, वो इतनी मजबूत से वो कंपनियां उस बाती को बनाती हैं। तो आप प्रयास ये करें कि उस अखंड ज्योत जो मैं बता रहा हूं दस रुपए का आएगा इतना बड़ा, और वो दो धागे में लपटा रहता है, बिल्कुल टाइट होता है। उसके विषय में एक वीडियो मैं बनाऊंगा आगे आने वाले समय में, उसे आप भली भांति देख लीजिएगा, ठीक है। तो आपको मैं जो जानकारी बताया हूं तिल का तेल, सरसों का तेल और घी से संबंधित, अगर ये जानकारी आप सभी को पसंद आई हो तो, तो अगर आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि जो जानकारी मैं आप सभी को बताया हूं वो जानकारी जो है भली भांति किसी और चैनल में बताने का प्रयास नहीं किया गया है। चाहे तो आप वीडियो सर्च करके देख सकते हैं। अंत में जो मेरा उत्तर है आप सभी के लिए कि अगर सामर्थ्यता हो तो सर्वोत्तम है घी का दीपक जलाएं, और नहीं सामर्थ्यता हो तो सबसे सर्वोत्तम है तो सबसे सर्वोत्तम है हर गांव में जो है सरसों का तेल पेरा जाता है, तो आप अपने नजदीकी जहां भी सरसों का तेल की पेराई होती है आप वहां से शुद्ध सरसों का तेल ले लें, या अपने शहरों में भी कहीं-कहीं मैं देखता हूं कि चक्कियां लगी होती हैं जो सरसों का तेल पेरती हैं, आप वहां से जाके खरीद लें, ताकि आप जो भी तेल का दीपक जलाएं वो कम से कम पवित्र हो। अखंड जोत जलनी चाहिए, चाहे वो तिल के तेल से जले, सरसों के तेल से जले या तो घी से जले, ठीक है। तो इसमें कोई भी मनाही नहीं है। बाकी करना ना करना आपकी इच्छा है। आप, आपको जिस भी तेल से दीपक जलानी हो आप जलाइए। मेरी कामना ये है कि आप भक्ति भाव से माता रानी का पूजन करें, क्योंकि अखंड ज्योत जलती रहे ये तो सही है, लेकिन उससे बढ़कर है माता रानी की आराधना करना, साधना करना, उनकी पूजा पाठ करना, उनसे स्नेह करना, ये सबसे जरूरी है। कई जगह ये भी देखा जाता है कि कहीं अखंड ज्योत नहीं है, कहीं कलश नहीं रखा हुआ, फिर भी भक्त जो है दिन रात माता रानी की तपस्या कर रहे हैं, साधना कर रहे हैं, उनको भी माँ पूर्णतः पूर्ण फल देती है, भले ही वो अखंड ज्योत ना जलाएं, कलश स्थापना ना करें, क्योंकि माँ भाव की भूखी होती है, अपने भक्त की प्रेम की भूखी होती है। उनको इन सारे विषय वस्तु पदार्थ यानी फल फलाहार ये सब खाने पीने सजावट की चीजों, इससे किसी चीज से मतलब नहीं है, उनको केवल अपने भक्त से मतलब है, क्योंकि उनके पास हर वो चीज सुविधा उपलब्ध है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते, क्योंकि वो आदि शक्ति हैं, ठीक है, जिसे शिवदूती भी कहा जाता है। तो आप सभी से ये अनुरोध है कि ये सब चीजों को उतना ध्यान ना दें, अगर आपसे जो संभव हो सकता वो करें। ज्यादा ध्यान आप माता रानी के साधना पे लगाइए, उनकी आरती आराधना में लगाइए, और जितना समय आपको मिले माता रानी का सेवा में लगाइए, क्योंकि ये अनमोल जीवन कब हमारा साथ छोड़ दे और मृत्यु प्राप्त हो जाए ये किसी को नहीं पता होता है। तो ये जन्म मिला है हम लोग को, और जीने के लिए जो कुछ जिंदगियां और जीने के लिए जो कुछ दिन हमें मिले हैं उसे परमात्मा के लिए भी अवश्य निकालने चाहिए। तो इस भाग दौड़ भरी जिंदगी में भी आप माता रानी के लिए समय निकालने का प्रयास अवश्य करिए, और हो सके तो दुर्गा सप्तशती भी अवश्य पढ़िएगा। पढ़ना ना पढ़ना आपकी इच्छा है, लेकिन मेरा तो सभी भक्तों से हमेशा से ही यही कहना है कि आप दुर्गा सप्तशती का पाठ अवश्य करें। भले ही कुछ कुछ त्रुटि आपसे होती हो, भले ही विधि विधान से आप पूजा ना कर पाए चलेगा, लेकिन आप प्रयास तो करिए। सबसे बड़ा कौन होता है? जो प्रयास करता है। सफलता असफलता तो परमात्मा के ऊपर है। वो चाहेंगे तो आपको सफल करेंगे, वो चाहेंगे तो आपको फेल करेंगे, ठीक है। तो आप प्रयास करिए। अगर आपका प्रयास में आपको माता रानी को प्रेम दिखेगा तो आपको धीरे-धीरे भली भांति उस पाठ को करने का अध्ययन हो जाएगा। उसके बावजूद YouTube पे पूरी तरीके से वीडियो पड़ी हुई है कि सप्तशती का पाठ किस तरीके से करना चाहिए, उसे देख के भी आप प्रयास कर सकते हैं। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद। जय माता दी।